असलाम अलेकुम फ्रेंट्स वेलकम तो माई चैनल फ्रेंट्स अगर अब तक आप में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और मारे वीडियो पे नाइक को शेयर जरूरी करें okay friends thank you friends आपके साथ यह नए टीप share करने से पहले मैं आप सबसे कुछ कहना चाहते हूं friends मैं ओर्लेम कम्पनी के साथ काम रही हूं टीन मैं एक ऐसी कमपनी है जिसकी तुमां प्रोड़ेक्ट्स केमिकल प्री होती है जो कि स्कीन के लिए उसरा भी नुक्सानते नहीं होती फ्रेंट जैसे कि स्कीन का एक्निका मसला पिंपल्स, ठाक दबे, डार्क सर्कल्स या आपकी स्कीन सामली है इस किसम का कोई भी मसला है तो आप मुझे बता सकते हैं अगर आप मेंसे किसी के साथ भी कोई स्कीन का मसला है या हیर का कोई भी मसला है तो वो मुझे स्कीन के मताविद आपको प्रोडक्ट प्रोड़क्ट करूइट करूगी जिसका 100% जडर्ट होगा अगर आप इनको एक बार यूज़ करेंगे तो इंशाला आपको इतना अच्छर जर्ट मिलेगा कि आप सेकंड टाइम भी उसे ही यूज़ करना पसंद करेंगे फ्रेंड्स आप उससे वर्टसप पे कॉंटेक्ट कर सकते हैं वर्टसप का नमबर आपको स्क्रीम पे दिखाया जा रहा है अब हम आते हैं आज की नेट के बारे में आज मैं आपको वेट कम करने के लिए एक ऐसा ट्रिम बताऊंगे जिसके इस्तमाल से आप अपने वेट को बहुत जल्दी कम कर सकते हैं इस ट्रिंग को रात सोने से पहले आपने पीना है सिरफ पांच दिन में ही इस ट्रिंग को बीने से आपको अपना वजन कम होता मैसूस होगा फ्रेंड्स वजन कम करना मरत और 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 दोनों के लिए बहुत ही मसला है वजन बढ़ जाएं तो इसे कम करना बहुत मुश्किल हो जाता है कुछ लोग अपना खाना पिना चोड़ देते हैं जिन जाकर घेंटों वर्जिश करते हैं फिर भी वो अपना वजन कम नहीं कर पाते और आखिर कार इंसान ठक खार के तंग आ जाता है आज मैं आपको एक ऐसा नाकाबले रिकीन ड्रिंक के बारे में बता रही हूँ जिसे की कर आप अपने वजन को बहुत चल्दी कम कर सकते हैं लेकिन फ्रेंट्स इस ट्रिंक के साथ साथ आपको थोड़ी सी वर्जिश और खाने का भी एहत्याद करना पड़ेगा ऐसा नहीं कि आप एक तरफ ये ड्रिंक कीए और दूसरी तरफ जो दिल में आए वो खाए आपने उन तमाम चीजों से परहेज करना होगा जो के वजन बढ़ाती है ओके फ्रेंट्स इस ट्रिंक को बनाने के लिए आपको दो चीजों की जरूरत है आपको चाहिए खाणी यानि शहद और दूसरा दार्चिनी का पाउडर आपने दो चमच शहद लेना है और एक चमच दार्चिनी पाउडर फिर आपने 240 मिली लीटर पानी लेना है इस पानी को आपने उबाल लेना है जब पानी उबर जाए तो आपने इसमें दार्चिनी शामिल कर देनी है और फिर इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है शेहद आपने इसमें शामिल अभी नहीं करना क्योंकि जब तक पानी ठंडा नहीं हो जाता आप इसमें शेहद नहीं शामिल करेंगे चूंकि करम पाने में अगर शेहत हल कर लिए जाए तो शेहत की मुजूर तमाम गुषायद खितम हो जाती है इस लिए जब पाने खंडा हो जाए तो फिर ही आपने इसमेश मिलाना है और फिर इस ड्रिंग को आपने सोने से पहले पीना है और फिर आपने इसी ही ड्रिंग को सुबा नहार मू भी पीना है आपने इस ड्रिंग को 5 दिन तक चारी रखना है रात सोने से पहले और सुबा नहार मू इम्षाला 5 दिन में ही आपको अपना वजन कम होता मिसूस हो जाएगा फ्रेंट्स दार्चिनी और शहर्ड को खुद भी यूज़ करें और डूसरों के साथ भी शेयर करें फ्रेंट्स अगर आपको किसी भी बात की समझ ना आई यो अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझसे कामेंट्स में पूछ सकते हैं ओके प्रेंट्स अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज नाइक और शेयर जरू कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत पूलिएगा ओके प्रेंट्स थैंक यू अला पीस